अस्सलाम वालेकुम dear friends, welcome back to my channel. क्या हाल चाल है जी आप सबके? I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम लोग भी बिल्कुल ठीक हैं। तो आज का व्लॉग है जी कुछ बहुत ही ख़ास, एंड तक देखिएगा, बहुत ही मज़े का होने वाला है आप लोगों के लिए। तो काफ़ी दिनों के बाद आया है क्योंकि क्या है कि मेरी थोड़ी सी तबीयत जो है वो ठीक नहीं थी। तो स्टार्टिंग आप देख रहे हैं जी 14 august के दिन की ये मैंने क्लिप्स लिए थे। वैसे तो अपने हिसाब से हम लोगों ने बहुत ही आ, सिंपल सी जो है ना वो सेलिब्रेट की थी। आ, इस दफ़ा जी मुहर्रम की वजह से जो है ना वो मैं बहुत ही आ, जो है ना वो इसको आ, नहीं करने वाली थी सेलिब्रेट उस तरह से, लेकिन क्या है कि मुस्कान के स्कूल में जी था फंक्शन और फिर जी उन्होंने कहा था कि इसको ड्रेस में आना है वाइट एंड ग्रीन में। तो उसके लिए क्या है कि मैंने तो इस साल बिल्कुल भी तैयारी नहीं की थी। पिछले साल मैंने प्रॉपर जो है ना वो अपना भी ड्रेस बनाया था, इसका भी और शहरयार का भी। तो हम लोगों ने सही मायनों में जो जिसको कहते हैं ना सेलिब्रेशन करना, मतलब सेलिब्रेट करना, उसको जी हमने किया था सेलिब्रेट। और उसका लिंक जो है ना वो मैं अभी आई बटन में दे दूँगी, वैसे अगर आप चाहें तो जाके देखिएगा ज़रूर। और इस साल मैं मुहर्रम की वजह से क्या है कि बिल्कुल भी कुछ इस तरह की सेलिब्रेशन नहीं करना चाह रही थी, लेकिन फिर वही कि बच्चों की वजह से तो ड्रेस मैंने वहाँ पे उसका बनाया था। 13 august को जो है ना वो उसके स्कूल में फ़ंक्शन था, लास्ट पेपर भी था उसका। तो फिर जी अभी ये देखें कि फिर उसने कहा कि मम्मा मुझे मेहंदी भी लगा दें, कुछ नहीं होता ये वो। तो मैंने जी कुछ इस तरह की जो है ना वो मेहंदी लगा दी थी। एक हाथ हाथ पे उस तरह की थी और एक हाथ पे ये इस तरह से जी फ्लैग बना दिया था मैंने। और जी 14 august के दिन पिंडी islamabad बाहर की सूरत हाल जो है वो आपको दिखाते हैं। अच्छा, पिंडी में थोड़ी कम रश थी, लेकिन आगे जाके islamabad बहुत ज़्यादा रश थी। तो सब फैमिलीज़ जो है ना वो अपने साथ बच्चों को लेके निकली हुई थी। बहुत ही ज़बरदस्त सा माहौल लग रहा था। तो हम लोग भी निकले हुए थे, खैर मैं और मुस्कान थी साथ में, बाइक पे गए थे। तो इसलिए जी हम लोगों का था कि चलो एक राउंड जो है ना वो लगा लेते हैं, काफ़ी टाइम बाद हम गए थे। अच्छा, हम घर से निकले थे तो हमने सोचा था कि फैसल मस्जिद तक जाएंगे और फिर वहाँ से जी लॉन्ग ड्राइव मतलब निकल आएंगे वापस वैसे ही, लेकिन रश बहुत ज़्यादा थी तो फिर यहाँ से हम लोग मुड़ गए थे जी सेंटोरस की तरफ। और फिर हम लोग थोड़ी देर आ, कोई 10-15 मिनट जो है ना वो वहाँ पे रुके थे, बस मुस्कान ने आइसक्रीम खाई और फिर हम लोग जी वापस आ गए। और इस तरह से जी आज़ादी का दिन जो है वो हुआ कंप्लीट। और ये देख सकते हैं आप आजकल इतना प्यारा मौसम हुआ हुआ ना पिंडी islamabad का। और ये है जी मेरे घर की बैक साइड का व्यू, बहुत ज़बरदस्त लग रहा है आजकल। बारिशों की वजह से जो प्लांट्स हैं ना उन पे भी बहुत ग्रीनरी आई हुई है और मौसम जो है ना वो भी बहुत अच्छा हो गया है। और आज और कल से तो हम लोग देख रहे हैं कि बिल्कुल भी स्वेटिंग नहीं हो रही, पंखे की हवा जो है ना वो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आ गया, ठंडी ठंडी से महसूस हो रही है। बारिश जो है वो वक्फे वक्फे से होती रहती है। तो आ, आज भी हुई है मेरे ख्याल से, या फिर कल भी सुबह फजर के टाइम पे।
अच्छा, बारिश के बाद प्लांट्स को इस तरह से खुश देख के ना जो मुझे खुशी होती है वो मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। इतनी ग्रीनरी और इस तरह से मतलब इतना अच्छा लगता है, भीनी भीनी सी खुशबू भी फूलों की और फिर हल्की हल्की सी ठंडी ठंडी सी हवा चल रही थी तो बड़ा ही अच्छा लग रहा था। और ये देखें जी मुन्नू सा करेला, और इस वक्त मैं आई थी जी यहाँ रूफ़ टॉप पे, आपको दिखाती हूँ जी मैं। ये देखें जी ये लगे हुए हैं हमारे यहाँ बैंगन, और एक ही प्लांट था, ये पिछले साल का प्लांट था और जी अभी तक भी माशाल्लाह से चल रहा है। तो ये देखें अभी मैंने ये लिया है जी यहाँ से एक बैंगन, तो एक मैंने ना दो दिन पहले यानी कि उतार के रख लिया था। अगर मैं उसको इसी प्लांट पे छोड़ देती तो वो क्या है कि पक जाता, उसके बीज अंदर के ना सख्त हो जाते, तो इसलिए वो मैंने पहले उतार के फ्रिज में रख लिया था और फिर आज ये मैंने अभी एक यहाँ से उतारा है। तो इसके साथ सुबह ना हस्बैंड लेकर आए थे सब्ज़ी में भी, आ, सुबह टमाटर प्याज वगैरह लेने गए थे, तो उसके साथ भी जो है ना वो बैंगन लेकर आए थे एक। तो मैंने सोचा था कि वो साथ में शामिल करके और बना लूँगी। तो और इस मिर्च को जो है ना वो बहुत ज़्यादा जल्दी थी जी पकने की, वो हो गई। और ये जी आ गई हूँ मैं किचन में लेके और मैं आपको दिखाती हूँ जी अगली स्टोरी। तो यहाँ पे जी पहले मैंने रखा है यहाँ पे जिंजर और गार्लिक को साफ़ करके धो के वॉश करके मैं इसको रख के गई हुई थी कि थोड़ा सा इसका पानी जो है वो खुश्क हो जाए। तो अभी जी इस आज आज मतलब इस बार मैंने अदरक लहसुन पेस्ट के साथ एक एक्सपेरिमेंट किया है और इसको बिल्कुल जो है ना वो इस तरह से जी शान के जिंजर गार्लिक पेस्ट की तरह से बनाया है। और अगर ये मेरा एक्सपेरिमेंट जो है ना वो आ, हो गया कामयाब तो फिर मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि ये जो है ना वो बिल्कुल भी ब्लैक नहीं होगा और बिल्कुल भी ग्रीन येलो नहीं होगा। खैर जी आते हैं अपने इधर रेसिपी की तरफ। और ये देखें जी ये मैंने अभी फ्रिज में से निकाला है, दो दिन पहले मैंने ना इसको तोड़ लिया था। क्या है कि अगर प्लांट पे ही छोड़ दो ना तो फिर ये पक जाता है, तो इसलिए मैंने पहले इसको उतार के रख लिया था। तो आज मैंने ये दूसरा उतारा है, तो अभी हम बनाएंगे जी इसकी सब्ज़ी। अच्छा जी वैसे तो बैंगन की सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है, हर कोई बनाता है जी अपने अपने स्टाइल में। आज आप देखेंगे मेरे स्टाइल में बहुत ही क्विक सी रेसिपी है और बहुत ज़बरदस्त बनती है। तो कढ़ाई में डाला है मैंने ऑयल और उसके अंदर डाल लिया है जी दो छोटी प्याज, इसको थोड़ा सा हल्का सा मैंने फ्राई करना है। और इसके अंदर जी डाल दिया मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट, उसको हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि इसकी जो रॉ स्मेल है ना वो चली जाए। और अब डाल रहे हैं जी इसके अंदर टमाटर और साथ में जी लाल हरी मिर्च। तो तीन मसाले अभी मैं इसके अंदर डालूँगी, जैसे कि लाल मिर्च कुटी हुई, हल्दी और नमक। तो तीन मसाले जो है ना वो थोड़ा सा बाद में जाएंगे, आलूओं के साथ हम डालेंगे। तो अभी मैंने थोड़ा सा पानी डालना है इसके अंदर ताकि ये मसाला अच्छे से भुन जाए और साथ में टमाटर जो है ना वो खड़ा खड़ा मसाला जो है वो थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से जी भुन जाए। और मसाला भुनने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं जी क्यूब्स में आलू। और एक मिनट इसको भूनने के बाद मैंने इसमें डाला है जी अनारदाना।
अनारदाने का पाउडर, साथ में ये डाला है जी ज़ीरे का पाउडर और साथ में डाला है जी धनिया पाउडर। तो ये तीन मसाले अभी आलू के साथ हम इसको भूनेंगे अच्छी तरह से। और अभी ये देखें, मैं ये जो आपको बता रही थी कि बाहर जो सब्ज़ी वाले से लाया था ना, ये बैंगन है। अच्छा, इसका देखें कलर कितना डार्क है और अंदर से ये इस तरह से बिल्कुल इसके बीज जो है ना वो ब्राउन हो चुके हैं, मतलब ये पक चुका है। और अभी ये जो मैंने अपने घर के लेकर आई थी, अभी ये देखें कितने सॉफ्ट हैं और एकदम से फ्रेश हैं। और अपने घर की जो सब्ज़ी की वो तो बात ही अलग है, टेस्ट तो मत पूछें, मतलब अगर आप लोगों ने कभी टेस्ट किया हो तो आप लोगों को पता होगा। तो अभी ये देखें दी, अभी मैंने वो जो पक पका हुआ पका हुआ पका हुआ वो जो निकला था जी बैंगन, उसको मैंने छोड़ दिया है। और इसके बाद सिर्फ़ और सिर्फ ये दोनों बैंगन के स्लाइस किए हैं और इसको आलू में डाल के थोड़ी देर के लिए मैं भून लूँगी और ढक के जी हम रख देंगे 10 से 15 मिनट इसको हल्की आंच पे। और ये जी हमारी सब्ज़ी जो है वो तैयार हो गई है, बैंगन कम आलू ज़्यादा। <laughs> तो इसके ऊपर मैंने डाल दिया है जी धनिया। मेरा गला जो है ना वो पिछले काफ़ी दिनों से ख़राब हुआ है, इसलिए मैं जी वीडियो एडिट भी नहीं कर रही थी। तो इस वीडियो में काफ़ी सारी डिफरेंट आवाज़ें जो है ना आप लोगों को मिलेंगी सुनने को। खैर जी यहाँ पे मैं बना रही हूँ रोटियाँ और सब्ज़ी के साथ ना इस तरह से हल्की फुल्की जो है रोटियाँ मैंने बनाई हैं, बहुत ही ज़बरदस्त सा जो है ना वो हमारा हो गया था जी लंच आज का। तो वीडियो को देखते रहिएगा एंड तक।
जी व्यूअर्स, आप लोग अगर हमारी कटिंग अच्छी लगी है तो मज़ीद कटिंग सीखने के लिए हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ठीक है, सब्सक्राइब करें और हमें बताएं कि अगर आप लोगों ने और कटिंग कुछ सीखना हो तो कुछ और चीज़ पूछनी हो तो हम लोग हाजिर हैं।
जी ज़बरदस्त।
थैंक यू सो मच.
जी बिल्कुल, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग लेकर आने वाले हैं आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त सी डिज़ाइनिंग, उसके साथ साथ कटिंग। और अभी हम देख लेते हैं जी, ये मैंने कुछ ऑर्डर किया था और इसको करते हैं जी ओपन और देखते हैं जी इसमें क्या है। अच्छा, ड्रेसेस जो है ना वो आजकल बहुत सारी वेबसाइट जितनी भी डिज़ाइनर हैं उन सब के लगी हुई हैं जी सेल। अच्छा, 14 august पे भी काफ़ी अच्छी सारी जो है ना वो आ, क्या कहेंगे ऑफ़र्स जो है ना वो लगी हुई थी ब्रांड्स की तरफ से और रेप्लिकास की तरफ से। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों पे जो है ना वो सेल लगी हुई थी, आज़ादी सेल। तो मैंने भी काफ़ी सारी शॉपिंग की है। तो ये वाले वैसे मैंने काफ़ी दिन पहले जो है ना वो मैंने मंगवाए थे, तो मैंने सोचा कि ये आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और बाकी की शॉपिंग जो है ना वो मैं आप लोगों के साथ आने वाले व्लॉग्स में इंशाल्लाह शेयर करती रहूँगी। तो ये है जी मारिया बी का समर कलेक्शन में से एक ड्रेस है जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा था। सबसे बड़ी बात कि इसका कलर जो है ना बहुत अच्छा था, सी ग्रीन, शॉकिंग पिंक और ये जो ऑरेंज सा कलर है ना, वैसे ये ब्राइट ब्राइट से कलर जो है ना वो मेरे फेवरेट हैं। और ये देखें जी आप इसका इनले कार्ड, इसकी इंशाल्लाह कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो के साथ साथ पूरी डिटेल वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मैंने सोचा था कि मैंने कहा चलें आप लोगों के साथ, आप लोगों के सामने जो है ना इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि ये एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो जी जो मैंने अपना ईद का जो है ना वो क्या उसको कहते हैं, क्या उसको कहते हैं, हाँ ईद का ड्रेस जो है ना वो मैंने वो मैंने इसी वेबसाइट से लिया था और उस वो भी मेरा जो एक्सपीरियंस था वो भी बहुत ज़बरदस्त था। स्टफ़ क्वालिटी इसकी इसकी एम्ब्रॉयडरी पैचेस मतलब पूरे का पूरे ड्रेसेस जो थे ना वो बहुत ही ज़बरदस्त थे। तो इसलिए जी ये मैंने शेयर किए हैं और अगर आप लोग कहेंगे तो फिर मैं जी उनका लिंक जो है ना वो डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी ताकि आप लोग भी वहाँ से इनकी कोई भी ऑफ़र्स जो है ना वो अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए इतने सारे पैचेस हैं इस वाले कलर के साथ भी और इसका ना जो कलर है वो मुझे बहुत पसंद आया था। असल में पर्सनली क्या है कि ये ना मैरूनिश सा कलर है, लेकिन मैरून के साथ साथ ना इसकी जो एम्ब्रॉयडरी के साथ इसकी लुक आ रही थी ना वो ऐसे ट्रांसपेरेंट सी जैसे इसके पैचेस में जो है ना वो कलर आ रहा था तो वो उससे ना बहुत ज़बरदस्त लग रहा था। तो इसके साथ ही सारी की सारी एक्सेसरीज़ जो हैं वो अवेलेबल हैं। तो इंशाल्लाह इस इन सब की कटिंग, स्टिचिंग और डिज़ाइनिंग मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा शेयर करूँगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।